नमस्कार, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं प्योर पॉलिटिक्स। ऐसा लग रहा है कि Rahul Gandhi के ऊपर जातिवाद का चश्मा इस कदर चढ़ गया है कि उन्हें हर चीज के पीछे सिर्फ जातिवाद ही दिखाई दे रहा है। शायद उन्हें ऐसा लग रहा है कि जाति का मुद्दा जोर शोर से उठाकर वो सत्ता प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन Rahul Gandhi ये भूल रहे हैं कि हर बात को जाति के चश्मे से देखने का यह प्रयास समाज और देश के लिए काफ़ी खतरनाक हो सकता है। अगर जातीय भावनाएं भड़की तो पूरे देश में इसकी लपटें फैल सकती हैं। अभी ताज़ा उदाहरण अरविंद केजरीवाल की जमानत का है। जैसा कि आप सब जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने शराब घोटाले में केजरीवाल को अंतरिम जमानत दे दी, लेकिन भ्रष्टाचार के ही एक अन्य मामले में जेल में बंद झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जमानत देने से इनकार कर दिया। अब अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से जमानत दी एक जून तक के लिए और कहा कि दो जून को उन्हें वापस जेल में लौटना होगा, उस पर पूरे देश में सवाल उठे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह माना कि अरविंद केजरीवाल के खिलाफ गंभीर आरोप हैं, लेकिन फिर भी उन्हें जमानत दी, यह कहते हुए कि उन्हें अधिकार है कि वो गलती करें और फिर उसे सुधार लें। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की काफ़ी आलोचना हुई पूरे देश में और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा कि वो इन आलोचनाओं का स्वागत करती है। देश के गृह मंत्री अमित शाह ने भी एक इंटरव्यू में ये कहा कि कुछ लोगों का मानना है कि केजरीवाल को स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया है, लेकिन किसी ने भी ये नहीं कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पीछे कोई जातिवादी सोच है। हाँ, एक व्यक्ति हैं जिनका यह मानना है कि केजरीवाल को बेल और हेमंत सोरेन को जेल के पीछे की वजह जातिवाद है। इंडियन एक्सप्रेस में छपी एक खबर के मुताबिक Panchkula के एक कार्यक्रम में बोलते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि दलित, आदिवासी, ओबीसी और अल्पसंख्यकों को विभिन्न क्षेत्रों में प्रतिनिधित्व नहीं मिला है और नियमों के दो अलग-अलग सेट हैं, हालांकि संविधान समानता का दस्तावेज है। ये Rahul Gandhi ने कहा अपनी स्पीच में। उन्होंने ये भी कहा कि सिस्टम निचली जातियों के खिलाफ है। Rahul Gandhi ने जोर देकर कहा कि वह सिस्टम को अंदर से समझते हैं क्योंकि वह जन्म से ही सिस्टम के अंदर बैठे हैं। अब देखिए, उन्होंने बात की अपनी दादी इंदिरा गांधी की, पिताजी के प्रधानमंत्री होने की, राजीव गांधी की, कैसे वो प्रधानमंत्री आवास में रहते थे, मनमोहन सिंह जब प्रधानमंत्री थे तो उनके यहाँ उनका आना जाना था। तो इन सारी चीज़ों की चर्चा करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि वो सिस्टम को अंदर से ही समझते हैं। उन्होंने क्या कहा एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूं और मैं कोट करता हूं। मैं जन्म से ही सिस्टम के अंदर बैठा हूं, मैं सिस्टम को अंदर से समझता हूं, आप सिस्टम को मुझसे छुपा नहीं सकते।
यह कैसे काम करता है, यह किसका पक्ष लेता है, यह कैसे उपकार करता है, यह किसकी रक्षा करता है, किस पर हमला करता है, मैं सब कुछ जानता हूं। मैं इसे देख सकता हूं क्योंकि मैं इसके अंदर से आया हूं। प्रधानमंत्री के घर पर जब मेरी दादी यानी इंदिरा गांधी पीएम थी, पापा यानी राजीव गांधी वहां थे, मनमोहन सिंह जी वहां थे, मैं जाता था। मैं सिस्टम को अंदर से जानता हूं, ये Rahul Gandhi का कहना था। आगे वो कहते हैं, और मैं आपको बता रहा हूं, व्यवस्था हर स्तर पर, सिस्टम हर स्तर पर भयानक तरीके से निचली जातियों के खिलाफ खड़ी है। कॉरपोरेट तंत्र, मीडिया तंत्र, नौकरशाही, न्यायपालिका, शिक्षा तंत्र, सेना, जहां भी देखो नब्बे प्रतिशत की भागीदारी नहीं है। अब अरविंद केजरीवाल और हेमंत सोरेन के जमानत के मामलों की चर्चा करते हुए Rahul Gandhi ने कहा, दो मुख्यमंत्री जेल में हैं, जो आदिवासी समुदाय से आता है वो अभी भी जेल में है, मीडिया उनके बारे में भूल गया है। वे चुने हुए प्रतिनिधि हैं जिन्हें दो राज्यों के लोगों ने चुना है। Rahul Gandhi आगे कहते हैं, नियमों के दो अलग-अलग सेटों का पालन किया जाता है। मायावती भ्रष्ट हैं लेकिन नवीन पटनायक नहीं है, लेकिन लालू जी भ्रष्ट हैं। अलग-अलग नियमों का पालन किया जा रहा है, Rahul Gandhi ने आरोप लगाया। मतलब यह समझ में नहीं आता कि कहां की बात वो कहां कर रहे हैं। क्या Rahul Gandhi ये कहना चाहते हैं कि लालू यादव को भ्रष्टाचार के आरोपों में जो सजा हुई वो उनकी जाति की वजह से हुई थी? क्या ये सीधे-सीधे जुडिशरी के ऊपर जातिवाद का आरोप लगाना नहीं है? और अगर उनकी नज़रों में लालू यादव निर्दोष थे तो फिर उन्होंने 2013 में मनमोहन सिंह की सरकार का वो ऑर्डिनेंस क्यों फाड़ा जो लालू यादव को उस वक्त रिलीफ दे सकता था? अपने भाषण में Rahul Gandhi आगे कहते हैं, हमारी 90% आबादी दलित, आदिवासी, ओबीसी और अल्पसंख्यक है। संविधान का विचार था कि इस 90% को बहस में भाग लेना चाहिए, उनका प्रतिनिधित्व करना चाहिए। अगर हम में से 10 लोग यहाँ मंच पर बैठे हैं और मेरे पास माइक है और उन्हें कोई माइक नहीं मिल रहा है तो इस बहस का उद्देश्य क्या है? उन्होंने पूछा। ठीक है, Rahul Gandhi की बात अपनी जगह पर है और ये भी एक सच्चाई है कि भारतीय समाज में बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जिनके साथ बराबरी का व्यवहार नहीं हुआ है और उनके, उनके उत्थान के लिए बहुत कुछ करना बाकी है। लेकिन Rahul Gandhi बहुत चालाकी से खुद को 90% आबादी के साथ खड़ा करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें दो सवालों का जवाब देना होगा। पहले तो वो ये बताएं कि अगर हेमंत सोरेन आदिवासी हैं, कमजोर तबके से आते हैं, तो अरविंद केजरीवाल किस तबके से आते हैं? वो भी तो वैश्य हैं, ओबीसी हैं, वो भी उस 90% आबादी का ही हिस्सा हैं जिसकी बात Rahul Gandhi करते हैं। तो उनका ये नैरेटिव अरविंद केजरीवाल के केस में तो नहीं चल सकता कि उनको जो बेल मिला है उसके पीछे कोई जातिवाद है।
दूसरी बात, आज़ादी के बाद लगभग 60 सालों तक कांग्रेस ने इस 90 प्रतिशत आबादी के लिए क्या किया? S C, S T, O B C अगर आज इतनी खराब स्थिति में है तो इसका दोष किसके ऊपर जाता है? क्या कांग्रेस अपनी जिम्मेवारी से भाग सकती है? और जहां तक अल्पसंख्यकों की बात है तो कांग्रेस ने तो उनकी इतनी पैम्परिंग की है, उनको इतना सर पर चढ़ाया है नेहरू के ज़माने से ही, फिर भी उनकी स्थिति इतनी खराब क्यों है? सच्चर कमीशन को आखिर क्यों यह कहना पड़ा कि उनकी स्थिति बद से बदतर है? तो सच्चाई यह है कि Rahul Gandhi को इस 90 प्रतिशत की याद तभी आई है जब वो सत्ता से बाहर हैं और सत्ता में वापस आने के लिए वो बेकरार हैं और हर तरह के हथकंडे अपनाना चाह रहे हैं। जैसे पानी के बिना मछली तड़पती है, वैसे कांग्रेस सत्ता के बगैर तड़प रही है। दरअसल Rahul Gandhi ये मानते हैं कि अगर उन्हें नरेंद्र मोदी को सत्ता से हटाना है तो उनके हिंदू वोट बैंक में सेंध लगानी होगी और उसका एक ही रास्ता है हिंदुओं के बीच जाति की खाई को और गहरा करना, ताकि वो पहले की तरह अलग-अलग समूहों में बंटकर कबीलों की तरह पेश आएं और फिर जाति का खेल खुलकर खेला जा सके। Rahul Gandhi को पता है कि मुस्लिम तो एक समूह की तरह वोट करते हैं, एन ब्लॉक वोटिंग करते हैं, और कर्नाटक में जिस तरह से सारे मुसलमानों को, जो उनमें अपर कास्ट के मुस्लिम हैं, शेख, सैयद, सबको ओबीसी का दर्जा दे गया, दे दिया कांग्रेस की सरकार ने उनका तुष्टिकरण करने के लिए, तो उससे तो कांग्रेस की रणनीति बिल्कुल स्पष्ट है। मुस्लिमों का तुष्टिकरण करके एक समूह के रूप में उनका वोट पाओ और हिंदुओं को जाति जाति करके विभाजित कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा कबीलों को, हिंदुओं को कबीलों में बांट करके ज़्यादा से ज़्यादा कबीलों को अपने साथ जोड़ लो। उनके लिए जीत का यही मंत्र है। अब Rahul Gandhi आगे कहते हैं कि अगर इंडिया सत्ता में आता है, इंडिया ब्लॉक सत्ता में आता है, तो वह तीन सर्वेक्षण करवाएंगे, ओबीसी, दलित, आदिवासियों और गरीब सामान्य जातियों की आबादी का पता लगाने के लिए एक जाति सर्वेक्षण। ये वो काफ़ी समय से कर रहे हैं। उनकी जो भारत जोड़ो यात्रा थी उसमें भी उन्होंने ये मुद्दा उठाया था। वो आगे कहते हैं न्यायपालिका, मीडिया, कॉरपोरेट घरानों सहित सभी क्षेत्रों में इन श्रेणियों की भागीदारी पर एक सर्वेक्षण होगा और भारत की संपत्ति के वितरण का पता लगाने के लिए एक वित्तीय सर्वेक्षण भी होगा। अब देखिए, कांग्रेस घोषणा पत्र में भी कहा गया कि नीतिगत बदलावों के माध्यम से, पॉलिसी चेंज के माध्यम से धन और आय, वेल्थ और इनकम में जो इम्पैरिटी है, जो असमानता है, उसको संबोधित करने और गरीबों को सरकारी और अधिशेष भूमि के वितरण की निगरानी के लिए एक प्राधिकरण स्थापित किया जाएगा। ये कांग्रेस के मैनिफेस्टो में कहा गया है और इसी को नरेंद्र मोदी ने टारगेट किया था।
तो Rahul Gandhi खुद इन बातों को बार बार रिपीट करते हैं और जब प्रधानमंत्री उनको अटैक करते हैं, उन मुद्दों पे जब बोलना शुरू करते हैं, तो Rahul Gandhi को फिर तकलीफ होती है। ये जो उनकी पूरी कोशिश है Rahul Gandhi की एक नया वोट बैंक बनाने की, और उस वोट बैंक में क्या है, सबसे पहले मुस्लिम वोट बैंक को एन ब्लॉक वोटिंग के लिए प्रेरित करना, एक मुस्लिम खतरे में है इस देश में, इस नैरेटिव को आगे बढ़ाना, और उसके बाद हिंदू वोट बैंक में सेंध लगाकर उनको कबीलों में बांट करके उनका वोट लेना। ये Rahul Gandhi का पूरा नैरेटिव है। लेकिन अरविंद केजरीवाल के खिलाफ जिस तरह से उन्होंने मोर्चा खोला है वो आश्चर्यजनक है, क्योंकि केजरीवाल तो इंडिया ब्लॉक के हिस्सा हैं। अब यहाँ पे समझने की बात यह है कि केजरीवाल भले आज इंडिया ब्लॉक के हिस्सा हैं, लेकिन केजरीवाल एक तरह से कांग्रेस के लिए खतरा ही हैं। दिल्ली में वो सिर्फ भाजपा के लिए खतरा नहीं है, वो कांग्रेस के लिए भी खतरा है। और आपने देखा होगा कि जब से अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर निकले हैं तब से सारी मीडिया लाइमलाइट उनको मिल रही है। Rahul Gandhi थोड़े से दब गए हैं, तो एक तरह से एक उनको खतरा लगता है अरविंद केजरीवाल से। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की जब सरकार आई, उनका जो वोट बैंक है और Rahul Gandhi का जो वोट बैंक है, अरविंद केजरीवाल की जीत के पीछे एक बड़ी वजह यह थी कि कांग्रेस का वोट बैंक छिटक करके अरविंद केजरीवाल के पास चला गया था। तो भले आज वो इंडिया ब्लॉक के हिस्सा हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल Rahul Gandhi के लिए एक चुनौती हैं और Rahul Gandhi इस बात को समझते हैं, इसलिए उन्होंने इस मुद्दे को उठाया, एक तरह से मोर्चा खोल दिया है। अरविंद केजरीवाल को जो जमानत मिली है उसके खिलाफ Rahul Gandhi ने एक मोर्चा खोल दिया है और सीधे-सीधे ये आरोप लगा दिया है कि अरविंद केजरीवाल को जमानत मिलना उसके पीछे कहीं ना कहीं जातिवाद है, क्योंकि हेमंत सोरेन को जाति को भ्रष्टाचार के इसी तरह के एक मामले में जमानत नहीं मिली है। जो भी हो, Rahul Gandhi को बतौर एक राजनेता ये अधिकार है कि वो अपना वोट बैंक बनाए, लेकिन उनको ये नहीं भूलना चाहिए कि वो कांग्रेस पार्टी से संबंध रखते हैं। जैसा वो कहते हैं, उनकी दादी, उनके पिताजी सब प्रधानमंत्री रहे हैं। तो हर चीज़ के पीछे जाति देखने की उनकी ये जो मंशा है नया वोट बैंक बनाने के लिए, उसको कहीं ना कहीं उनको बंद करना होगा, अन्यथा इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। सत्ता प्राप्ति के लिए देश को जातीय विद्वेष में झोंक देना ये कहीं से भी समझदारी का काम नहीं है और Rahul Gandhi जितनी जल्दी इस चीज़ को समझ जाएं वो बेहतर होगा। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।